नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. PM Modi की महिलाओं के गहने और मंगलसूत्र जब्त करने वाले बयान पर बवाल कटा तो आज अलीगढ़ की रैली में PM Modi धर्म की राजनीति पर दो कदम पीछे हटे, लेकिन झूठ बोलने में चार कदम आगे निकल गए। PM Modi के उस बयान को सुनकर थोड़ा बहुत दिमाग रखने वाला देश का हर नागरिक और बुद्धिजीवी वर्ग हैरान था कि देश के प्रधानमंत्री ऐसी भाषा का इस्तेमाल चुनाव में कैसे कर सकते हैं। धर्म की राजनीति करते हुए इतना बड़ा झूठ बोलने की आखिरकार क्या मजबूरी है, जिसमें उन्होंने दावा किया था कि Congress के manifesto में इस बात का प्रावधान किया गया है कि अगर उनकी सरकार आई तो माताओं बहनों के गहनों की भी जांच की जाएगी और अगर ज्यादा गहने निकलते हैं तो आपसे गहने लेकर अल्पसंख्यक समुदाय में वितरित कर दिए जाएंगे। धर्म की ऐसी राजनीति करते हुए PM Modi ने बयान दिया तो कई लोगों ने चुनाव आयोग पर भी सवाल उठाए। तो इस बात की उम्मीद थी कि इतना बवाल करने के बाद देश के प्रधानमंत्री शायद इस झूठ को नहीं दोहराएंगे, लेकिन अलीगढ़ की रैली में PM Modi धर्म की राजनीति पर थोड़ा पीछे हटे, लेकिन झूठ बोलने में और आगे बढ़ गए। पहले सिर्फ गहनों का दावा किया था, अब PM Modi ने दावा कर डाला कि अगर आपके पास गांव में एक मकान है और शहर में एक फ्लैट है तो Congress की सरकार आने पर आपसे एक मकान छीन लिया जाएगा।
किसकी कितनी सैलरी और कितनी एफडी है उसकी भी जांच होगी। किसके पास एक वाहन है, किसके पास दो वाहन है, उसकी भी जांच होगी। यानी किसके पास कितनी जमीन है उसकी भी जांच होगी। व्हीकल कितने हैं उसकी जांच होगी। Congress इसका सर्वे कराएगी और फिर Congress कब्जा करेगी। सरकार के नाम पर कब्जा करके आपकी संपत्ति को छीन करके बांटने की बात कर रही है। Congress यहां तक जाएगी। अगर आपका गांव में पुराना पैतृक घर है, बच्चों के भविष्य के लिए आपने शहर में मानो छोटा फ्लैट ले लिया और अगर पता चला कि आपका गांव में भी एक घर है तो दो में से एक छीन लेंगे कि आपको दो की जरूरत नहीं है, जिसको नहीं उसको दे देंगे। Congress के लोग कहेंगे कि आपके पास गांव में एक घर तो पहले से ही है। ये माओवादी सोच है, ये कम्युनिस्टों की सोच है। ऐसा करके कितने ही देशों को वो पहले बर्बाद कर चुके हैं। अब यही नीति ये Congress पार्टी और इंडिया अलायंस भारत में लागू करना चाहती है। आपकी मेहनत की कमाई, आपकी संपत्ति पर Congress अपना पंजा मारना चाहती है, आपका स्त्री धन लूटना चाहती है। माताओं बहनों का मंगलसूत्र अब सलामत नहीं रहेगा, यह Congress ने कहा है।
हालांकि अलीगढ़ क्षेत्र में चूंकि मुस्लिम आबादी ज्यादा है तो शायद उसका ध्यान रखते हुए PM Modi ने यहां धर्म की राजनीति नहीं की और ऐसा नहीं कहा कि आपसे गहने लेकर या आपसे property लेकर अल्पसंख्यक समुदाय में दे दी जाएगी। इस बात का थोड़ा लिहाज रखा। यह जरूर दावा किया कि विपक्षी दलों ने मुसलमानों के लिए कुछ नहीं किया, राजनीतिक सामाजिक उत्थान के लिए विपक्षी दलों ने मुसलमानों के लिए कुछ नहीं किया।
Congress सपा जैसी पार्टियों ने हमेशा तुष्टीकरण की राजनीति की और मुसलमानों के राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक उत्थान के लिए कभी कुछ नहीं किया।
और जब मैं पसमंदा मुसलमानों की मुसीबत की चर्चा करता हूं तो इनके बाल खड़े हो जाते हैं, क्योंकि ये ऊपर के लोगों ने मलाई खाई है और ये पसमंदा मुसलमानों को भी उसी हालत में जीने के लिए इन लोगों ने मजबूर कर दिया है।
पसमांदा मुसलमानों का खासकर जिक्र करते हुए PM modi ने दावा किया कि विपक्षी दलों ने मुसलमानों के राजनीतिक उत्थान के लिए कुछ नहीं किया, सामाजिक उत्थान के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन बीजेपी ने क्या किया है? 2019 के चुनाव की बात करें तो एक भी मुस्लिम सांसद चुनकर बीजेपी से नहीं गया। बहुत सारे राज्यों में जहां पर मुस्लिम भी बहुत बड़ी संख्या में हैं, वहां पर बीजेपी मुसलमानों को टिकट नहीं देती, तो PM modi की ऐसी क्या मजबूरी है? और इसके बावजूद क्या PM modi मुस्लिमों के राजनीतिक उत्थान को लेकर दूसरे दलों पर ऐसा हमला कर सकते हैं? हालांकि अच्छी बात यह है कि कम से कम अलीगढ़ की रैली में PM modi ने धर्म की राजनीति नहीं की, लेकिन झूठ बोलना भी PM modi को शोभा नहीं देता कि Congress के manifesto में इस बात का प्रावधान किया गया है कि आपसे property छीन ली जाएगी, जबकि ऐसी कोई बात नहीं की गई है। Congress ने जो जाति जनगणना के बाद आर्थिक सर्वे का दावा किया है वो सिर्फ इसलिए किया है कि गरीब परिवारों की पहचान की जाएगी और गरीब परिवार की एक महिला के खाते में हर महीने साढ़े आठ हजार रुपए डाले जाएंगे, ऐसा ऐलान किया है Congress ने। लेकिन PM modi मनगढ़ंत कहानियां बनाते हुए दावा करते हैं कि आपके गहने छीन लिए जाएंगे, आपकी property छीन ली जाएगी। क्या देश के प्रधानमंत्री को इतने बड़े झूठ बोलना शोभा देता है? और क्या चुनाव आयोग को ऐसे झूठ पर एक्शन नहीं लेना चाहिए? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।